जब बहुत छोटी थी तब उसकी मा का देहांथ हो गया था मरते हुए उसकी मा ने उसे कहा था बेटी, तु चिंता मत कर मैं तेरा भविश्य सुरक्षित करके ही जा रहे हूँ मैंने बैंक में तेरे लिए बहुत सारे गहने रखती है वो तुझे तेरी शादी के बात मिलेंगे और एक बात बेटा, कभी लक्ष्मी माता के उपर से अपना विश्वास मत खोना ये कहकर उसकी मा चल बसी लेकिन उसके पिता शामलाल ने ये बात सुन ले थी अच्छा, मुझे तो कभी इन गहनों के बारे में नहीं बताया मुझे वो गहने चाहिए इसके बाद शामलाल बैंक चला गया और वो गहने मांगने लगा लेकिन बैंक वालों ने साफ साफ मना कर दिया तेखिए, ये कहने के बल आपकी बेटी को ही मिलेंगे वो भी उसके शादी के बाद शामलाल दुखी हो गया और उसने बिमला नाम के एक औरत से शादी कर दी पायल की सौतेरी माँ घर पर आ गए और आते ही पायल को ताने मारने लगी क्या रे पायल की बच्ची तो यहां क्यों है तेरी मा तो तेरे लिए बहुत सारे गहने रख कर गई है ना तो जा इस गरीब खाने से निकल जा यह सुनकर पायल रोते हुए कहती है यह कैसी बात कर रही हो मा यह मेरा घर है घर छोड़कर मैं कहा जाओंगी यह लक्ष्मी मा आप भी बताइए मैं कहा जाओंगी पायल लक्ष्मी मा की मूर्ती के पास जाकर रोने लगी शामलाल ने बिमला से कहा अरे इसे हम घर से नहीं निकाल सकते नहीं तो हमें वो गहने नहीं मिलेंगे मैंने पता किया है वो पूरे 20 लाख रुपाय के गहने है हाँ आप ठीक कह रहे हो इसे दूसरे तरीके से ठीक करना पड़ेगा पायल रोते हुए लक्ष्मी मा की पूजा करने लगी और तभी बिमला ने उसके कान पकड़ कर उसे वहां से उठा लिया चोड़ दीजे, मुझे चोड़ दीजे मेरी पूजा भी खत्म नहीं हुई पायल के पूजा करके, जा पैसे कमा कर ला नहीं तो घर में खाना कैसे बनेगा हाँ, चल जा, मेरा रिक्षा लेकर निकल जा मैं आराम करता हूँ पायल के पास वाल कोई चारा नहीं रहा वो रिक्षा लेकर रास्ते में चली गई लेकिन उसके पैर रिक्षे के पैदान तक नहीं पहुचे इसलिए उसने एक डंडा लिया और उसे एक हाथ में पकड़ कर उससे रिक्षा चलाने लेगी आए, आए, मेरे रिक्षे में बैठ चाहिए, आए साहब लेकिन लोगों ने उसके रिक्षे में बैठने से इंकार कर दिया अरे तू तो बच्ची है तेले रिक्षे में क्या बैठना आये ना साहब मुझे पैसे कमाने है नहीं तो मेरी सौतेली मा मुझे खाने नहीं देंगी लेकिन कोई उसके रिक्षे में नहीं बैठा खाली हाथ घर लोटने पर बिमला ने पायल को मारना शुरू किया एक छोटा सा काम भी तुझ से नहीं होता काम चोल कहीं की ये ले अब मार खा बिमला रसोई में चूले में चाबल उबाल रही थी उसने उसी चूले से जलता हुआ लगड़ी का टुकड़ा निकाला और उसी से पायल के हाथ में मारने लगी पायल दर्थ से तड़पने लगी आँ दर्थ हो रहा है उसके हाथ जल गए वो अपने कमरे में जाकर अपनी मा को याद करने लगी मा, इस दुनिया में एक मा की अलावा एक बच्चे का और कोई नहीं है आज मुझे समझ में आ गया है मा तब ही चारों तरफ से उसकी मा की आवाज गुंचने लगी है ना बेटा, माता लक्षमी है उनकी पूझा कर, वो सब कुछ ठीक कर देंगी अपनी मा की आवाज सुनकर पायल भावुक हो गई और लक्षमी माता की पूझा करने बैट गए उसने अपने चले हुए हाथों से माता के लिए लड़ू बनाए और पूझा संपन की उसके मन को शांती मिली उधर स्वर्ग में बैठे हुई माता लक्षमी ये सब देखने लगे तभी वहाँ पर नारत का आगमन हुआ नारायन नारायन प्रणाम माते लक्षमी बोलो नारत क्या बताने आये हो मैं तो बस ये कहने आया था माते कि धर्ती पर आपकी भत आशू बहाए जा रही है उसका दुख खत्म ही नहीं हो रहा है क्या उससे आपका मन अभी तक नहीं पिगला एक मा का मन कैसे नहीं पिगलेगा नारत लेकिन अभी तो उसे और भी परिक्षा देनी है उसे अपनी भक्ती को साबित करना है उसी के बाद उस लड़की को मेरी क्रिपा मिलेगी जैसा आप ठेक समझे माते नारायन नारायन माता लक्ष्मी ये सब देखती रहे यहाँ धर्ती में समय का चक्का घूमता रहा बिमला की एक बेटी हो गई और कई साल बीज गया इन सालों में पायल ने बहुत कुछ सहा उसके हाथ पैर चला दिये गए उसके बाल नोच लिये गए उसके साथ एक नौकरानी से भी बत्तर तरीके का व्यभार किया गया उससे पढ़ाई नहीं करने दी गई इन दिनों में पायल बस लक्ष्मी मा को बुलाने लगी और उनकी पूजा करती रही इसी तरह उम्र बढ़ते बढ़ते पायल 20 साल की हो गई बिमला की बेटी पूजा 18 साल की हो गई पूजा ने बिमला से कहा मा अब मैं बड़ी हो गई हो मुझे मेरे बॉइफ्रेंड के साथ गूमने जाना है मुझे पैसे बीचे मेरे पास पैसे कहां से आएंगे बेटी मुझे वो सब नहीं पता कैसे माबाप है आप लो अपनी बेटी को थोड़े पैसे भी नहीं दे सकते ये सुनकर शामलाल को बहुत बुरा लगा ठीक ही तो कह रही है बेटी हम कैसे माबाप है सुनो बिमला अब उन गहनों को हड़ापना ही पड़ेगा लेकिन कैसे शादी के बाद तो वो गहने उस पायल के हो जाएंगे तो फिर हमें क्या मिलेगा मेरे दिमार में एक आइडिया है पूजा बेटी तेरे बॉइफरेंड को बोल मुझ से मिलने के लिए अगले ही दिन पूजा का बॉइफरेंड अंकुर बिमला से मिलने आया पायल तब लक्ष्मी मा के मंदर गई होई थी वो हफ़ते में एक दिन लक्ष्मी मा की पूजा करने मंदर जरूर जाती है और घंटो मा की मूर्ती के सामने बैट कर पूजा करती है इससे पुजारी जी भी बहुत खुश होते है वाँ पायल बेटी वाँ तेरी भक्ती देखकर तो मुग्द हो गया हूँ लक्ष्मी माता के लिए ऐसी निस्वार्त भक्ती आज कल किसके मन में है पुझारी जी कि मेरी मा ने मुझे सिखाय था कि भगवान से सिर्फ मागो मत उनसे प्यार करो वाँ बड़े उच्च विचार थे तेरी मा के उधर बिमला ने अंकुर से कुछ बात की अंकुर बहुत खुश हो गया उसके बाद वाले दिन अंकुर अपने माता पिता को लेकर बिमला के पास चला आया शादी की बात करने लेकिन पूझा से नहीं पायल से पायल को नहीं पता था कि अंकुर पूजा का बॉइफरेंड है इसलिए पायल शादी के लिए मान गई उसकी शादी भी हो गई लेकिन पूजा इस बात से गुस्ता नहीं हुई क्योंकि उसे पता था कि ये एक प्लान है शादी के दिन ही बैंक से सारे गहने पायल को दे दिये गए पायल के ने और लक्षमी मा की एक छोटी सी मूर्थी लेकर ससुराल चरी गए कुछ दिन बीट गए किसी ने पायल को कुछ नहीं कहा पायल ने सारे गहने आलमारी में रख दिये कुछ दिन बाद विम्ला ने अंकुर को बुलाया और कहा अब समय आ गया है उससे सारे गयने हमें लेने पड़ेंगे सब कुछ तयार है ना हाँ हाँ अंटी सब कुछ तयार है अब तो बस रात होने का इंतजार है रात हो गई अंकुर घर नहीं लोटा क्या बात है वो भी तक घर क्यों नहीं आए ये सोचकर पायल अंकुर को कॉल करने चाही रही थी कि इतने में अंकुर का दोस्त माधव वहां गया अरे भावी अंकुर का इंतजार कर रही हो क्या अरे या अहां देबर जी वो अभी तक नहीं लोटे अच्छा तो अच्छी बात है वसे पता है क्या भावी आप बहुत सुन्दर हो मैं आपके लिए गुलाब का गुलदस्ता लाया हूँ ये बूलकर माधव पायल के सामने अपने घुट्णों पर बैठ किया और गुलाब का गुलदस्ता पायल की ओर बढ़ा दिया पायल घुट्णा गवरा गई ये सब क्या कह रहें आप? मैं आपकी भावी हो अरे भावी और बीवी में अंतर ही क्या होता है? ये बोलकर माधव ने पायल के हाथ में वो गुलदस्ता पकड़ा दिया इतने में वहाँ अंकुर के ममी पापा आ गए और ये देख लिया बहू ये ये सब क्या है अंकुर के ना रहने का फायदा लेके तुम ये सब कर रही हो नहीं नहीं आप लोग जैसा सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है अंकुर के ममी पापा पायल से बहुत गुस्ता हो गए तब ही अंकुर बिमला श्यामलाल और पुजा के साथ वहां आगया और उसने कहा ये सबना कता ही बरदाशनी करूँगा इसका विक्यार होना चाहिए उसने सारे गाउवालों को बुलाया गाँवालों ने पायल को लक्ष्पी मा के मंदर के सामने जिन्दा चला देने के लिए कहा अंकुर ने उसके तैयारी भी करड़ा रही बिमला बहुत खुश हो गई पायल को मंदर के सामने चिता के उपर लटाया गया मेरा विश्वास कीचे मैंने कुछ भी नहीं किया अगर तूने कुछ नहीं किया है तो तू इस अग्णी परिक्षा में पास हो जाएगी तुझे कुछ नहीं होगा हाँ हाँ लगाओ आग चिता में अंकुर ने चिता में आग लगा दी पायल रोते हुए लक्षमी माता को बुलाने लगी हे माता मेरी रक्षा कीचे हे माता आप महान है आपको सब कुछ पता है सिर्फ आप ही मुझे बचा सकती है अज मेरी नहीं आपकी अगनी परिक्षा है मा और तभी लक्षमी माता की मूर्ती से आसु टपकने लगे और तुरंत और नासु ने एक विशाल बार का रूप ले लिया उस बार से चिता की आग बुझ गई और आसपास के सब ही लोग गूबने लगे बचाओ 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 यह चाह हो रहा है बचाओ तभी मूर्धी से लक्षमी मा स्वयम बाहर आए तुम लोग पापी हो इत निर्दूश इंसान की चांसी खिलबार कर रही है तुम लोगों को सजा तो मिलने भी चाहिए कुछ गेहनों के लिए जो लोग इतना पाप कर सकते हैं उन लोगों की मृत्यू तो लिश्य थी इसके बाद पाली इतना बढ़ गया से सभी दूट कर नर्व पाइल को इनसाफ मिल गया धन्यवाद माता धन्यवाद तुम अपने आपको दो बेटी तुम्हारी सच्ची भगती की वज़े से तुम आज जिन्दा हो आज से तुम्हें कोई परिशान नहीं करेगा और तुम धन्दौलत के साथ सुखी रहोगी तथास तु ये बोलकर लक्ष्मी मा अद्रिश्य हो गए और इसके बाद से पाइल की तरफ किसी ने आँख उठा कर देखने की भी हिम्मत नहीं की पाइल लक्ष्मी मा की पूजा करती रही और खुशी से जिन्दकी बिताने लगी